So well now we have question number 11। Laxman is facing south. Laxman जो है वो साउथ की डायरेक्शन में फेस कर रहा है। एज्यूम करते हैं ये हमारा ओरिजिन है एंड यहाँ से मैं एक साउथ की दिशा में लक्ष्मण को ड्रा करता हूँ। फॉर एग्जांपल इस साइड में इस वक्त साउथ की डायरेक्शन में ये नीचे फेस कर रहा है। I am sure आपको पता होगा यहाँ पे हमारा नॉर्थ हो, नॉर्थ होता है, ईस्ट होता है, वेस्ट होता है एंड नीचे साउथ होता है। साउथ की डायरेक्शन में इस वक्त लक्ष्मण फेस कर रहा है। फिर आगे लिख रहा है he turned 80 degree in clockwise direction and I am sure आपको पता होगा क्लॉकवाइज डायरेक्शन होती है जिस तरह से घड़ी की सुई मूव करती है इस, इस तरह से, इसको हम कहते हैं क्लॉकवाइज डायरेक्शन। एंड जब इस तरह से मूव करती है इसको हम कहते हैं एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन। तो चलिए क्लॉकवाइज डायरेक्शन के अंदर ये मूव कर गया कितना, 80 डिग्री, 80 डिग्री इसने मूव किया। अब आप देखेंगे जहाँ पे अगर आप, अ, हाइपोथेटिकली एक से देखें तो जहाँ पे आपको 90 डिग्री इस तरह बिल्कुल स्ट्रेट होता है, जहाँ पे 90 डिग्री का एंगल बनता है। इसने अब यहाँ से, अ, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में इससे इसने इस साइड में मूव किया है 80 डिग्री। तो जहाँ पे इस वक्त जो इसकी, अ, सि-, अ, होगी डायरेक्शन होगी वो इस तरह से होगी, 80 डिग्री जहाँ तक आता है क्योंकि जहाँ पे 90 डिग्री होता है। तो 90 डिग्री इस वक्त लक्ष्मण ने, पहले लक्ष्मण जहाँ पे था अब लक्ष्मण जो है इस डायरेक्शन में आ गया है, ठीक है। Now then 150 degree in the anti clockwise direction and मैंने कहा एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन जब हमारी होती है तो होती है, अ, इस तरह से रिवर्स वाली, ठीक है ना। ये हमारी होती है क्लॉकवाइज डायरेक्शन एंड जब इस तरह से बैक वाली होती है हमारी एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन होती है। तो अब बेस हमारा कौन सा होगा, ये वाली लाइन हमारी बेस होगी एंड यहाँ से ये मूव कर रहा है कितना, how much, 150 degree in anti clockwise direction, ठीक है। इन एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में जब जाएगा, आ, तो फॉर that इसको इस साइड में जाना चाहिए। अब देखते हैं एंटी 150 डिग्री इसका कहाँ पे आएगा। आ, दो हमारे पास स्केल वगैरह नहीं है। जहाँ पे हम देखें ऐसे स्ट्रेट लाइन अगर हम इसको पीछे एक्सटेंड करें तो ये इसका 180 डिग्री बनता है। तो 150 लगभग हमारा जो है इसका इस साइड में बनेगा इतना, जहाँ से ये मूव करेगा इस साइड में 150 तक, तो जहाँ पे इसका बन गया इतना होगा हमारा इसका 150, एज्यूम कर लेते हैं, राइट, ठीक है। थोड़ा मुझे, अ, थोड़ा ऊपर ड्रा करना था अ बिट, ठीक है। I think this gonna be the perfect 150 degree. अब इसने जहाँ पे मूव कर दिया एंड प्रेजेंटली लक्ष्मण इस जगह पे है, इस डायरेक्शन में है, ठीक है, जहाँ तक पहुंचाए हैं। Then fifty five, uh, then 55 degree in clockwise direction, उसके बाद ये 55 डिग्री जो है क्लॉकवाइज डायरेक्शन में आता है। अगर क्लॉकवाइज डायरेक्शन में आएगा तो इस साइड में इसको आना चाहिए एंड 55 डिग्री कैसे हम देख नोट करेंगे, जहाँ पे इसका इस साइड में होगा 90 डिग्री एंड यहाँ पे इस डायरेक्शन में ये आ जाएगा, राइट। तो यहाँ से यहाँ पे अब आज ये आ गया 55 डिग्री एंड now again ये क्या कर रहा है, and again 150 degree in clockwise direction. तो इसके बाद अगेन जो है क्लॉकवाइज डायरेक्शन में जाएगा। अब बेस इसका ये वाली लाइन रहेगी, ठीक है ना, इसकी स्ट्रेट लाइन जहाँ पे अगर रहेगी 180 डिग्री एंड इसका वन डी-, अ, 150 अगर हमें ड्रा करना है तो ये आएगा लगभग इस डायरेक्शन के अंदर, जहाँ पे आएगा हमारा इसका 150 डिग्री, ठीक है। तो प्रेजेंटली लक्ष्मण जो है फाइनली यहाँ पे पहुँच चुका है इस डायरेक्शन में। यहाँ पे ऊपर हमारा क्या होता है, इधर हमारा होता है नॉर्थ, नीचे होता है साउथ, इधर होता है ईस्ट, इधर होता है वेस्ट, वेस्ट, ठीक है। तो प्रेजेंटली लक्ष्मण हमें नॉर्थ वेस्ट की डायरेक्शन में देख रहा है, हमें पूछ रहा है which direction is facing now, कौन सी डायरेक्शन फेस कर रहा है। डी वाला हमारा करेक्ट आंसर रहेगा कि डी की जो है नॉर्थ वेस्ट में इस वक्त फेस कर रहा है। मूव करते हैं आगे। A man starts from a point A, एक आदमी है एक पॉइंट से शुरू करता है, ए से शुरू कर रहा है, ठीक है। एज्यूम करते हैं ये हमारा एक पॉइंट है ए, जहाँ से शुरू कर रहा है एक पर्सन, ठीक है। वॉक्ड 14 मीटर्स टुवर्ड्स ईस्ट, ठीक है ना, 14 मीटर ये जाता है ईस्ट की साइड में। तो ईस्ट हमारा कौन सा होगा, ईस्ट होगा इस दिशा में, तो इस इस दिशा में ये चलेगा 14 मीटर्स, ठीक है। इसने 14 मीटर्स मूव किए। Then he took a right, अब अगर इसको दाएँ जाना है तो ये नीचे आएगा, एंड वॉक्ड 8 मीटर्स, ठीक है ना। आ, इसने राइट मूव किया एंड 8 मीटर जो है चला नीचे, तो इस तरह इसने जो है 8 मीटर जहाँ तक पहुंचेगा, ठीक है। आफ्टर that क्या होता है, after that he took a left and walked ten metres, उसके बाद ये लेफ्ट मूव करता है। अगर लेफ्ट यहाँ से जाएगा तो लेफ्ट इसको इस दिशा में फिर जाना होगा, ठीक है, इस दिशा में ये जाएगा, ये कितना जा रहा है, ही टुक एंड 10 मीटर्स, यहाँ पे ये 10 मीटर जो है इसने इस साइड में मूव किया। And again he took a left, अब इसके बाद फिर से लेफ्ट जा रहा है, तो अगर फिर से लेफ्ट जाएगा तो इस ऊपर वाली दिशा में जाएगा, एंड वॉक्ड 18 मीटर्स, ठीक है ना, ऊपर जा रहा है एंड 18 मीटर्स जो है इसने यहाँ से जो है मूव किया, ठीक है, इस दिशा में 18 मीटर्स का इसने जो है मूव किया। Now he reached B, अब ये जो बी पॉइंट है जहाँ पे ये बी पॉइंट है ये वाला जहाँ पे ये पहुंचा, ठीक है। Now how far is point B from point A, point A से पॉइंट बी कितना दूर है, ठीक है ना। ये हमसे नहीं पूछ रहा है कि इसने कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया, बल्कि हमसे ये एक्चुअल में डिस्प्लेसमेंट पूछ रहा है कि शॉर्टेस्ट डिस्टेंस इनके बीच का जो है वो हमें बताइए। तो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस इनके बीच का ये वाली लाइन होगी, इसका डिस्टेंस हमें पता चल जाता है, तो then we will be able to find कि इसका डिस्टेंस क्या होगा। जब ऐसा क्वेश्चन होता है तो ये इसी, इसी थ्योरम पे, इसी फार्मूला पे ये दूसरा हमें क्वेश्चन देखने को मिला। ये एक्चुअल में पाइथागोरस थ्योरम पे बेस्ड है, ठीक है ना। पाइथागोरस थ्योरम हमारी क्या कहती है, जिसके अंदर हमारा होता है हाइपोटेन्यूज का square is equal to base square plus perpendicular का स्क्वायर। फॉर that ये जरूरी होता है कि हम राइट एंगल ट्रायंगल बनाए जहाँ पे, ठीक है। तो जहाँ पे इस वक्त ये वाली स्ट्रेट लाइन जहाँ तक आ रही है ए तक, जहाँ से मैं एक जो है बिल्कुल स्ट्रेट लाइन में जो है एक्सटेंड करूँगा ताकि इस लाइन पे पहुँचे, इसको हिट करे एंड जहाँ पे 90 डिग्री का एंगल बने। अब जहाँ पे 90 डिग्री का एंगल इसने जहाँ पे जब बन गया तो ये हमारा हाइपोटेन्यूज रहेगा, ये बेस रहेगा, ये परपेंडिकुलर रहेगा, तो राइट एंगल बन गई। इसके अंदर दो साइड्स हमें फाइंड आउट करने हैं, ये वाला साइड एंड ये वाला साइड, ठीक है ना। एंड तीसरा साइड जो है हम बाद में निकाल लेंगे फार्मूला की मदद से। तो चलिए हम देखते हैं कि जहाँ पे ये वाला जो डिस्टेंस है ये कितना है, ये वाला जो डिस्टेंस इस वक्त है।
आप देखें जहाँ तक जब हमने कैलकुलेट किया था ये था 14 मीटर्स का, ठीक है ना। उसके बाद जहाँ से जहाँ तक का देखें ये है 10 मीटर्स का, आ, 14 और 10 आप देखेंगे इन टोटल ये वाला जो डिस्टेंस है, ये वाला डिस्टेंस एक्चुअल में कितना है 24, ठीक है। एंड इस तरह से हम देखें ये ऊपर यहाँ से यहाँ तक आपको दिखेगा ये 18 मीटर का डिस्टेंस है, उसमें से ये वाला जो है 8 मीटर ये नीचे आया था, ठीक है ना। ये वाला 8 मीटर हम इसमें से घटा देंगे तो यहाँ पे कितने मीटर्स बचे, ऊपर यहाँ से यहाँ तक कितने मीटर बचेंगे, इस डिस्टेंस में बचेंगे टोटल हमारे पास 10 मीटर। मतलब एक साइड में हमारा 24 है, दूसरे साइड में हमारा 10 है। तो हमारा फार्मूला यहाँ पे लगना चाहिए बेस का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर, ठीक है। तो हमारा हाइप यहाँ पे देखेंगे 24 का स्क्वायर प्लस 10 का स्क्वायर, ठीक है। चौबीस का जब हम स्क्वायर करेंगे तो 24 का स्क्वायर हमारे पास आता है 576 प्लस जब हम 10 का स्क्वायर करेंगे ये हमारे पास आता है 100, ठीक है। 24 का इतना ही आता है, चार चौके सोलह, वेल, ठीक है। तो ये आता है हमारा 100। अब जब हम इसको ऐड करते हैं ये हमारा किसके इक्वल होता है, ठीक है ना, पाँच सौ छिहत्तर प्लस छः सौ छिहत्तर, छः सिक्स, अब एच का स्क्वायर हमारा हो गया, आ, सिक्स, आ, सिक्स सेवेंटी सिक्स, ठीक है ना। तो ये जो सिक्स सेवेंटी सिक्स है जब हम इस पर अंडर रूट करेंगे ये हमारा इक्वल किसके इक्वल हो जाता है, ये होता है छब्बीस इंटू छब्बीस के। तो ये वैल्यू अल्टीमेटली हमारे पास छब्बीस आ जाएगी, तो छब्बीस हमारा परफेक्ट रहेगा, कौन सा, सी हमारा राइट आंसर है। वो करते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टीन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन के अंदर क्या है, ए बी सी डी, ठीक है ना। ए बी सी डी हमारे पास जो है स्टैंड है जो अराउंड ए सर्कुलर ग्राउंड है, इक्वल डिस्टेंस पे रखे हुए, ठीक है। सपोज करते हैं ये हमारा एक जो है सर्कुलर ग्राउंड है, ठीक है ना। इस पे जो है हमें स्टैंड देखने को मिल रहे हैं, एक स्टैंड यहाँ पे है, मान लेते हैं एक स्टैंड यहाँ पे है, एक स्टैंड यहाँ पे है, एक स्टैंड यहाँ पे है, ठीक है। तो चलिए इसमें क्या बता रहा है, ए फेस कर रहा है साउथ को, ए साउथ को फेस कर रहा है, तो मान लेते हैं ये हमारा ए है, ठीक है ना। आ, और क्या है हमारा, बी फेस कर रहा है नॉर्थ को, तो बी फेस कर रहा है हमारा नॉर्थ को, सी फेस कर रहा है हमारा ईस्ट को, सी फेस कर रहा है हमारा ईस्ट को, डी फेस कर रहा है हमारा वेस्ट को, ठीक है। A can complete one round in twelve minutes, A जो है इसको इस घूमने में जो है बारह मिनट लगते हैं, ठीक है ना, ट्वेल्व मिनट्स। बी को, B can complete one round in sixteen minutes, B जो है हमारा सोलह राउंड्स, सोलह मिनट्स के अंदर अपना जो है एक पूरा सर्कल जो है कंप्लीट कर लेता है, ठीक है ना। Then we have सी को लगते हैं twenty minutes and D in twelve minutes, और डी जो है उसको ट्वेल्व मिनट्स लगते हैं। They together started to run around the circular, circular ground, ठीक है ना। तो ये सब जो है, अ, अ, चलना शुरू होते हैं एक एक ग्राउंड के सर्कुलर राउंड, ठीक है ना, मूव करना शुरू करते हैं फॉर थर्टी मिनट्स, तीस मिनट्स के लिए इन क्लॉकवाइज डायरेक्शन। तो क्लॉकवाइज डायरेक्शन इनकी कौन सी होगी, मतलब कि इस दिशा में ये सभी जो है इस तरह से मूव करना शुरू करते हैं, ठीक है ना, इस तरह राउंड लगाना शुरू करते हैं। For how much time, for thirty minutes, ठीक है, तीस मिनट्स के लिए।
What is the direction faced by B, ठीक है ना। 30 मिनट के बाद हमें बताना है कि अब बी की क्या डायरेक्शन होगी। बी इस वक्त कहाँ पे है, नॉर्थ में है, ठीक है। चलिए हम देखते हैं इसको एक्चुअल में देखें, अगर हम बी को कितना टाइम लगता है आ, एक चक्कर लगाने में, इसको लगते हैं 16 मिनट, 16 मिनट लगते हैं इसको एक चक्कर लगाने में। तो चलिए यहाँ से इसने शुरू किया, यहाँ से इसने घूमा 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 घूमा, यहाँ तक पहुंचा, इसको हो गए 16 मिनट्स। एंड now again फिर से इसने मूव किया क्योंकि 30 मिनट का टाइम है, यहाँ पे पहुंचा, यहाँ पे पहुंचा, यहाँ पे पहुंचा, इस जगह पे लगभग पहुंचेगा, इसके जो है यहाँ पे 30 मिनट का टाइम बंद हो जाएगा। जब तीन तीस मिनट का टाइम खत्म हो जाएगा तो इनको रुक जाना है, ठीक है ना। अब 2 मिनट से इसको और चाहिए थे क्योंकि इसको 16 मिनट लगते हैं जहाँ तक पहुंचने में बी को वापस अपनी जगह पे, बट जो है 30 मिनट्स का हमें इन टोटल टाइम है, तो इस वक्त ये यहाँ पे रुक जाएगा। एंड now हमें बताना है कि ये किस डायरेक्शन में फेस कर रहा है। तो इस वक्त हमारे पास कौन सी डायरेक्शन है, ये वाली डायरेक्शन हमारी होती है ईस्ट, ये होती है नॉर्थ, ये नीचे वाली होती है साउथ, ये वाली होती है वेस्ट। तो ये इस वक्त नॉर्थ कौन सी डायरेक्शन है, ये नॉर्थ वेस्ट की डायरेक्शन है। तो नॉर्थ वेस्ट कौन सा है हमारा, डी, तो डी हमारा होगा करेक्ट। हम चलते हैं आगे। A set of six, uh, statements is given below followed by four answers, uh, four answer choices, ठीक है ना। Each of the answer choices has a combination of three statements from the given set of six statements. You are required to identify the answer choice in which the third statement logically follows the first two in the same order, ठीक है ना। यहाँ पे इसने नीचे स्टेटमेंट्स दे रखी हैं, छह स्टेटमेंट्स हैं, ठीक है ना। इसमें इसने तीन तीन का सेट बना के रखा है, ठीक है। स्टेटमेंट फर्स्ट है, स्टेटमेंट सेकंड है, उसके बाद स्टेटमेंट थर्ड है, ठीक है। हमें यह बता रहा है कि हमें देखना है कि यहाँ पे ऐसी कौन सी कॉम्बिनेशन है जिसके अंदर फर्स्ट स्टेटमेंट सेकंड स्टेटमेंट को जो है लॉजिकली फॉलो कर रही है थर्ड स्टेटमेंट, ठीक है ना। जो पहली दो स्टेटमेंट में दो स्टेटमेंटें कह रही है, थर्ड स्टेटमेंट उसको फॉलो कर रही है, मतलब उसको जो है अप्रूव कर रही है, जस्टिफाई कर रही है कि ये ठीक है, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे इसने कॉम्बिनेशन बना के रखी है, यहाँ पे कॉम्बिनेशन से हम इसको जो है रैंडमली चेक कर सकते हैं। जिस तरह पहले बी डी ई को चेक करते हैं, ठीक है ना। यहाँ पे जब ऐसा क्वेश्चन होता है तो हम ऑप्शन से ही चेक करते हैं, ठीक है ना। तो पहले बी डी ई को हम अगर चेक करेंगे, कह रहा है no animal is a reptile, ठीक है ना। No animal is a reptile, for example ये करता हूँ मैं, ये हमारे पास एनिमल है, ये रेप्टाइल है, ठीक है ना। ये एनिमल है, ये रेप्टाइल है, ठीक है। कोई एनिमल कोई रेप्टाइल नहीं है, तो हमने इस तरह से बना दिए दो सर्कल्स, ठीक है ना। उसके बाद इसके बाद कौन सा है, डी हमें देखना है। सम रेप्टाइल्स आर एनिमल्स, तो जहाँ पे दूसरी स्टेटमेंट में हमें कहता है कि सम रेप्टाइल्स जो हैं वो वाले जो है एनिमल्स हैं, ठीक है। जहाँ पे सम रेप्टाइल्स जो हैं ये वाले एनिमल्स हैं। थर्ड ई क्या है हमारा, सम बर्ड्स आर रेप्टाइल्स, तो जहाँ पे जो है थर्ड जो चीज़ हमें बता रहा है कि कुछ बर्ड्स जो हैं वो रेप्टाइल्स हैं, तो जहाँ पे हमारा ये होगा रेप्टाइल्स एंड इसमें से होगा कुछ बर्ड्स, ठीक है ना, रेप्टाइल्स बर्ड्स, ठीक है। अब आप देखिए पहली स्टेटमेंट हमें एनिमल्स एंड रेप्टाइल्स के बारे में बात कर रही है, रेप्टाइल एनिमल्स के बारे में बात कर रही है, ये कर रहा है बर्ड्स, बर्ड्स और एनिमल्स के बारे में। तो तीसरी जो है पहले दो को फॉलो नहीं कर रही, इसलिए हम इसको कट कर देंगे, ठीक है ना।
तो चलिए आगे देखते हैं ए सी बी, हम इसको चेक करेंगे, इसके अंदर भी हमें कंट्राडिक्शन देखने को मिलता है, तो हमारा जो है इसमें डी को हम देखते हैं, ठीक है ना। तो डी हमारा करेक्ट है, तो डी को हम एक बार चेक कर लेते हैं। ए बी एफ, ए हमारा क्या है, ऑल बर्ड्स आर एनिमल्स, जो जितने भी बर्ड्स हैं वो एनिमल्स हैं, ये बर्ड्स हैं ये एनिमल्स हैं, सॉरी हाँ, हमने वेन डायग्राम दूसरी तरह से बना, ऑल बर्ड्स आर एनिमल्स, ये है ऑल बर्ड्स, ठीक है ना, ये है बर्ड्स, ठीक है ना, ये सब के सब एनिमल्स हैं, तो ये हो गए हमारे ऊपर एनिमल्स, ठीक है, वन थिंग, ठीक है। उसके बाद क्या है बी, तो बी क्या है हमारा, no animal is a reptile, no animal is a reptile, ठीक है। तो नो एनिमल जो है हमारा रेप्टाइल है, तो रेप्टाइल हम रख लेते हैं यहाँ पे, ठीक है, ये रेप्टाइल है, इनके बीच में कोई आपस में रिलेशन नहीं है, ठीक है। उसके बाद एफ देखते हैं, एफ कहाँ पे है, no reptile is a bird, ठीक है ना, कोई भी रेप्टाइल जो है वो बर्ड नहीं है, तो ये रेप्टाइल है, ठीक है ना, इसमें से कोई भी बर्ड नहीं है, ठीक है, तो बर्ड यहाँ पे हैं, ठीक है। अब हम देखते हैं कि ये वाली जो तीसरी स्टेटमेंट है ये पहली दो को कंट्राडिक्ट नहीं कर रही। देखिए बर्ड्स एनिमल्स के अंदर हैं, ठीक है ना, रेप्टाइल अलग से हैं, ठीक है ना। अब इसने थर्ड स्टेटमेंट के अंदर कहा कि रेप्टाइल्स एंड बर्ड्स के बीच में कोई रिलेशन नहीं है, तो यहाँ पे हमें क्लियरली दिख रहा है कोई रिलेशन नहीं है, तो ये हमारी जो है लॉजिकली फॉलो होगी, तो डी हमारा परफेक्ट रहेगा, ठीक है। तो चलते हैं हम अब नेक्स्ट पे। क्वेश्चन नंबर 15 है हमारा, इन द फॉलोइंग क्वेश्चंस, दिए गए नीचे क्वेश्चंस के अंदर ये सिंबल हैं, डॉलर का है, प्लस का है, क्रॉस का है, हैश का है, परसेंटेज का है, यूज किए गए हैं, used with the following meanings as illustrated below, ठीक है ना। इनको कुछ मतलब के लिए यहाँ पे इसने यूज कर रखा है, ठीक है। ए डॉलर बी का क्या मतलब है कि ए जो है, A is not smaller than B, A जो है वो बी से स्मॉलर नहीं है, ए जो है, ए जो है वो बी से स्मॉलर नहीं है, ठीक है ना। तो इसका क्या मतलब हुआ, इसका ये मतलब हो सकता है कि इधर ए जो है वो बी के इक्वल है या ए जो है बी से बड़ा है, ठीक है ना, ये दो चीज़ें हो सकती है। तो इस तरह से इसने बाकी स्टेटमेंटें भी दे रखी है। मैं टाइम वेस्ट होने की वजह से यहाँ पे जो है आपका टाइम ज़्यादा नहीं लूँगा, हम डायरेक्ट आते हैं नीचे, जब हमें ज़रूरत पड़ेगी तो हम इनको ऊपर देखेंगे। जनरली हम एग्जाम के अंदर भी इसी तरह से सॉल्व करते हैं। L cross N, L cross N का क्या मतलब हुआ, एल क्रॉस एन, ठीक है ना, एल क्रॉस एन, इसका मतलब समझते हैं एल क्रॉस एन का, ठीक है। ऊपर क्रॉस का क्या मतलब है, क्रॉस वाला जहाँ पे हमें दिख रहा है, इसका मतलब होता है A is neither smaller than nor equal to B, ठीक है ना। ए जो है ना ही छोटा होता है और ना ही बराबर होता है बी के, ठीक है। इसका मतलब है एल ना ही छोटा है, एल ना ही छोटा है और ना ही इक्वल है किसके, बी के, ठीक है ना। तो इसका क्या मतलब हुआ, इससे हम ये जो है डिड्यूस कर सकते हैं कि एल जो है वो बी से बड़ा है, ठीक है। जो एल जो है वो एम से एन से बड़ा है, ठीक है ना। ऊपर हम एन ले रहे हैं, एन से बड़ा है, ठीक है। फर्स्ट वाला जो है वो सेकंड से बड़ा है, ठीक है, सिंपल शब्दों में हम समझे अगर। दूसरा है हमारा N, N hash M, N hash M, hash का क्या मतलब होता है, हैश का मतलब होता है A is neither greater than nor equal to B, A जो है ना ही बड़ा है, ना ही जो है बड़ा है और ना ही बराबर है बी के। इसका मतलब है कि ए छोटा है, इसका यहाँ मतलब होगा एन जो है एम से छोटा है, एन जो है ये एम से छोटा है, राइट। एम डॉलर के, तो एम डॉलर के हमारा कहाँ पे है, जहाँ पे डॉलर का क्या मतलब होता है, A is not smaller than B. अगर ए स्मॉलर देन बी नहीं है तो इसका क्या मतलब हुआ कि ए इधर बड़ा हो सकता है या इक्वल हो सकता है किसके, बी के। तो यहाँ पे एम जो होगा हमारा या तो ग्रेटर देन होगा या इक्वल होगा किसके, के के। नाउ ये तीन चीज़ें हमने जो है यहाँ से जो है अंडरस्टैंड कर ली है। अब हम समझते हैं कंक्लूजन्स। के परसेंटेज इन, के परसेंटेज इन का क्या मतलब है, परसेंटेज का मतलब होता है A is neither smaller than nor greater than B, A is neither smaller than nor greater than B. तो मतलब के जो है ना ही एन से छोटा है और ना ही एन से बड़ा है, मतलब के जो है इज इक्वल टू एन है, के जो है इज इक्वल टू एन है, ठीक है। तो पहली स्टेटमेंट हमें ये बता रही है। तो यहाँ के एंड एन का रिलेशन हम देखें, देखिए एल एंड एन का है, एन एंड एम का है एंड एम एंड के का है। एंड यहाँ से अगर हम ये चीज़ देखें तो के जो है, के एक्चुअल में एम जो है एम के से बड़ा है, ठीक है ना। फिर एम और एन के बीच में जो है रिलेशन एस्टेब्लिश हो रही है। एंड इसको हम अगर गौर से देखें तो हमें ये चीज़ क्लियरली पता चलती है कि ये चीज़ हम इसे प्रिडिक्ट नहीं कर सकते कि के एन के इक्वल है, ठीक है ना। के एन के इक्वल यहाँ पे जो है हमें नहीं दिख रहा, क्योंकि एक्चुअल में जो एन है वो एम से ही क्या है, छोटा है, ठीक है ना। तो ये पॉसिबिलिटी, हाँ ऐसा हो सकता है कि कोई एक दो केसेस हो, मगर सभी केसेस ऐसे नहीं हो सकते, तो पहली कंक्लूजन हमारी नहीं होगी। दूसरी कंक्लूजन की बात करते हैं, एल क्रॉस एम है। क्रॉस का क्या मतलब होता है, जब क्रॉस का मतलब होता है L cross, L cross M, तो क्रॉस का मतलब हम जहाँ पे means A is neither smaller than nor equal to B, तो ए ना ही छोटा है ना ही बराबर है बी के, तो मतलब क्या हुआ कि हमारा जो एल है वो हमेशा से बड़ा है किससे, एम से। एल जो है हमेशा से बड़ा है एम से, ये हमें यहाँ पे कहीं दिखने को मिल रहा है। एल जो है हमेशा से बड़ा है एन से। इन स्टेटमेंट के अंदर देखें एल एंड एन के बीच में रिलेशनशिप है एंड then इसके और इसके बीच में रिलेशनशिप है, जिससे हमें क्लियरली पता चलता है कि ऐसे जो केसेस हैं, ठीक है ना, हमेशा नहीं हो सकते, ठीक है ना, जहाँ पे नहीं हो सकते सबके लिए ये चीज़ भी फॉलो नहीं होगी। तो जहाँ पे हमारा नीदर वन नार टू हमारा जो है वो ठीक रहेगा, तो सी इसके अंदर हम परफेक्ट लगाएंगे, आगे मूव करेंगे। Now we have study the following information carefully and answer the questions given below, ठीक है ना। इस इंफॉर्मेशन को हम जो है केयरफुली स्टडी करते हैं एंड आफ्टर that हमें जो है इनका आंसर करने हैं। Ram is brother of Lakshman, Ram जो है लक्ष्मण का ब्रदर है, ठीक है ना। Kumar is brother of Hirani, ठीक, कुमार जो है वो हिरानी का ब्रदर है।
Ram is married to sister of Kumar. So हम इसको जो है यहाँ पे इसकी डायग्राम से ड्रा करते हैं, फॉलो करते जाएंगे, ठीक है। पहला कौन सा है हमारा, Ram is brother of Lakshman, ठीक है। राम है जहाँ पे, इसका हमें जेंडर पता चल गया, ये मेल है, तो यहाँ पे रखेंगे हम राम को, ये राम है, ब्रदर है किसका, लक्ष्मण का। लक्ष्मण का हमें पता नहीं कि इसका जेंडर कौन सा है, just write it like this, ठीक है ना। ये इसका ब्रदर है तो हमने इस तरह से इसको लिख दिया ब्रदर, ठीक है। Then we Kumar is brother of Hirani, जो कुमार है वो हिरानी का ब्रदर है, ठीक है ना। तो कुमार का जेंडर भी क्लियर है, ये मेल है, एंड ये किसका ब्रदर है, ये ब्रदर है हिरानी का, ठीक है। Now we have Ram is married to sister of Kumar. Ram जो है वो शादी कर लेता है किससे, कुमार की सिस्टर से। तो कुमार की सिस्टर कौन सी है, हिरानी। इसकी, इसकी तो एक ही सिस्टर हमें यहाँ पे दिखने को मिल रही है, तो ये अगर इसकी सिस्टर है तो इसकी शादी किससे हो रही है, इसकी शादी हो रही है हमारे यहाँ, Ram is married to sister of Kumar, ठीक है ना। तो राम जो है इसकी, इससे शादी कर रहा है, किससे, इस वाली से, ठीक है ना। तो ये राम है, ये इसने इससे शादी कर दी, तो प्लस सिंबल से हम दिखाते हैं कि राम एंड हिरानी के आपस में शादी हुई है, ठीक है। Now we have Prem is son of Ram. Prem जो है ये किसका सन है, राम का, ठीक है। तो राम यहाँ पे है एंड यहाँ पे राम का एक सन होना चाहिए, ठीक है ना, जो हिरानी का भी सन होगा। एंड इस सन को हम जो है यहाँ पे लिखेंगे, कहाँ पे लिखेंगे, यहाँ पे हम लिखते हैं ये है हमारा पी, ठीक है ना। तो ये पी है हमारा, आ, Prem is son of Ram, ठीक है। Then Lakshman is son of a teacher. तो लक्ष्मण जो है एक्चुअल में इसका जो है जेंडर क्लियर हो गया हमें। लक्ष्मण जो है ये सन है किसका, एक टीचर का। तो यहाँ पे टीचर मेल है फीमेल है हमें अभी इसका पता नहीं है। Then we have Hirani is a daughter of Mala. Hirani जो है ये डॉटर है किसकी, माला की। तो हिरानी यहाँ पे है एंड इसकी जो, आ, माला, आ, जो है मदर है, इधर फादर है, हमें पता नहीं कौन है। तो माला की ये डॉटर है, ठीक है। Mala is wife of Ravi. तो माला जो है एक्चुअल में इसका मतलब हुआ ये लेडी है, ये वाइफ है किसकी, रवि की। And now we have everything clear. How is Ravi related to Ram. Ravi जो है किस तरह रिलेट करता है राम से। तो ये है रवि, ये है रवि की बीवी माला, इनकी बेटी है हैरानी, हैरानी की शादी हुई है राम से। तो राम का रवि हुआ ससुर, तो क्या होगा, फादर इन लॉ। तो बी हमारा परफेक्ट रहेगा, जहां पे लगाएंगे हम बी एंड मूव करेंगे आगे। Study the following information and answer the following questions. इस इंफॉर्मेशन को हम स्टडी करते हैं एंड नीचे दिए गए क्वेश्चंस को फिर आंसर्स करते हैं अकॉर्डिंगली, ठीक है। चलिए, Town A is 8 kilometre east of town B. हमारा जो टाउन ए है, ठीक है ना, सपोज करते हैं यहाँ पे हमारा टाउन बी है, ठीक है, ये हमारा बी टाउन है, यहाँ से 8 किलोमीटर की दूरी पे हमारा ईस्ट की डायरेक्शन में हमारा टाउन है ए, ठीक। Then statement second, town C is 2 kilometre south of town B, तो जो हमारा टाउन सी है ये 2 किलोमीटर की दूरी पे है साउथ वाले साइड में, ठीक है ना। Town C is 7 kilometre north of town D, town C जो है हमारा 7 किलोमीटर है नॉर्थ ऑफ डी, ठीक है ना। तो अगर सी जे है तो यहाँ पे जो है नॉर्थ ऑफ डी, तो ये है यहाँ पे, ठीक है ना, इस तरह से हो गया D. Then we have town is exactly between towns D and F, ठीक है ना। तो यहाँ पे अगर डी है, यहाँ पे हम रखेंगे नीचे एफ, इन दो के बीच में एग्जैक्टली यहाँ पे हमें कौन सा टाउन मिल रहा है, ई का टाउन मिल रहा है, ई टाउन मिल रहा है, ठीक है ना। Then we have town E is 3 kilometre away from town F, तो टाउन ई जो है ये 3 किलोमीटर के डिस्टेंस पे है, किस पे, एफ से, ठीक है ना। Town F lies to the south of town D, town F जो है वो साउथ में है किसके, डी में, तो बिल्कुल साउथ में ही हमने रखा है इस वक्त, ठीक है। Town G is 4 kilometre south of town F, तो टाउन एफ से नीचे हम जाएंगे 4 किलोमीटर पे हमें मिलेगा जी, तो यहाँ पे है हमारा जी नीचे, ठीक है ना। Now which of the following 3 lies in a straight line, तीनों स्ट्रेट लाइन पे कौन से पड़ते हैं, B C D, B C D हम देखते हैं, बी जो है यहाँ पे है, ठीक है ना, सी कहाँ पे है, यहाँ पे है, डी कहाँ पे है, यहाँ पे है, तो ये हमारा परफेक्ट रहेगा। दूसरे को देखते हैं, ए एफ ई, ए हमारा यहाँ पे है, एफ यहाँ पे है, ई यहाँ पे है, तो ये एक लाइन पे नहीं है क्योंकि ए इस साइड में है। अब ए जहाँ जब यहाँ पे भी ए है, ये कट, यहाँ पे भी ए है, डी एफ जी, तो डी एफ जी ये हमारा दूसरा है, D F G, which of the line is, we have to cross check, A वाला तो नहीं होगा, ए दोनों में है cut, D F G B C D, B C D एक लाइन में है, D F G, D F G, and just we have to cross check which of the following three towns lie in a straight line excluding E and F. Sorry, हमें इसको गौर से रीड करना चाहिए। तो E and F को एक्सक्लूड करके, तो इसके अंदर F है तो F को हम एक्सक्लूड कर दें, B C D हमारा परफेक्ट रहेगा, तो A हमारा इसका आंसर होगा। वो करते हैं next. There are 45 boys in a row, ठीक है, Gautam was shifted by 5 places towards right side, ठीक है, तो यहाँ पे हमारी एक रो है एंड रो के अंदर आपको इन टोटल 45 बच्चे देखने को मिलते हैं, ठीक है ना।
Gautam was shifted by five places towards right side, ठीक है ना। सपोज करते हैं यहाँ से लाइन शुरू हो रही है एंड यहाँ से गौतम को जो है हमने पाँच प्लेसेस शिफ्ट किया है, कहाँ पे, राइट साइड में, and he occupies the middle position. तो 45 का मिडल एक्चुअल में क्या है, ये है 23, ठीक है ना। तो यहाँ से इसको जो है पाँच प्लेसेस मूव किया है एंड now जो है गौतम जहाँ पे आया है इस जगह पे, पहले ओरिजिनली इस जगह पे नहीं था, जहाँ से पाँच प्लेसेस पीछे था। पाँच प्लेसेस पीछे होने का मतलब क्या हुआ कि ये यहाँ पे, अ, तेईस में से पाँच निकालें, अठारह की पोजीशन पे यहाँ पे था एंड यहाँ से ये यहाँ पे पहुंचा है, ठीक है ना। पाँच प्लेसेस इसको शिफ्ट करके यहाँ पे हमने तेईस पे लाया है। What was his original position from the right end of the row, ठीक है ना। तो ये हमारा राइट एंड है, ये हमारा लेफ्ट एंड है। तो राइट एंड से हमें अब इसकी ओरिजिनल पोजीशन पता लगानी है कि ओरिजिनल पोजीशन इसकी राइट एंड से क्या होगी, ठीक है ना। तो ओरिजिनल पोजीशन इसकी राइट एंड से क्या थी, तो पहले तो हम देखते, देखेंगे जहाँ पे जो है हमारा ये वाला कितने पोजीशंस हैं, तेईस, तेईस पोजीशनें ऑलरेडी हैं। तो पाँच यहाँ से ये शिफ्ट हुआ है, तो ये वाली पाँच कितने हो गए, तेईस और पाँच अट्ठाईस। तो अट्ठाईस जो है यहाँ से ये वाला जो है यहाँ पे, यहाँ से अगर हम काउंट करते करते आए तो पहले ओरिजिनली यहाँ पे ये ट्वेंटी एट पे था, ठीक है। तो ये हमारा रहेगा परफेक्ट कौन सा, ए। नाउ ये है question number twenty one, sorry it's nineteen. In a group of six people, ठीक है, Prakash, Uma, Rosie, Suresh, this this, each is having a different weight, इन सब का डिफरेंट वेट है। चलिए तो हम अपना काम शुरू करते हैं। सुरेश जो है ये हैवियर है किससे, उमा से, ठीक है ना। Rosie is lighter than only Rahman and Prakash. तो जो रोजी है एंड, uh, रोजी जो है, ठीक है, ये लाइटर है किससे, हाँ, इस तरह से लिखते हैं जो हमारी रोजी है, ठीक है, रोजी लाइटर है किस किस से, प्रकाश एंड रहमान से, ठीक है ना। मतलब ये दोनों भारी है एंड रोजी सिर्फ इनसे जो है हल्की है, बाकी सबसे ये भारी होगी, ठीक है। Uma is not the lightest, Uma जो है लाइटेस्ट नहीं है। Prakash is not the heaviest, Prakash सबसे हेवीएस्ट नहीं है, ठीक है। तो चलिए हमें बताना है how many people are lighter than Suresh, Suresh से कितने लोग यहाँ पे लाइटर हो सकते हैं, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को हम जो है कैसे अरेंज करेंगे, देखिए यहाँ पे सुरेश है, ठीक है, यहाँ पे सुरेश है एंड यहाँ पे उम्मा है, ठीक है ना। अब उम्मा जो है सबसे लाइटेस्ट नहीं है, इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ से आगे कोई और हो सकता है। तो यहाँ पे कौन आगे हो सकता है, किसका जिक्र यहाँ पे नहीं हुआ, उम्र का जिक्र नहीं हुआ, तो प्रोबेबिलिटी ये है कि यहाँ से उम्र जो है इस पोजीशन पे होगा। नाउ इसके बाद हम देखते हैं कि ये वाले कहाँ पे अरेंज होते हैं, ठीक है ना। अब रोजी का इसने बताया कि रोजी जो है वो सिर्फ इन दो से हल्की है, बाकी इसका मतलब ये हुआ कि इन तीनों से तो भारी है, तो इसका मतलब फिर रोजी को हम यहाँ पे रखेंगे, ठीक है ना।
उसके बाद इसने बताया कि जो हमारा, अ, यहाँ पे जो है प्रकाश सबसे हेवीएस्ट नहीं है। अगर प्रकाश सबसे हेवीएस्ट नहीं है तो हम जो है यहाँ पे हमारे पास दो बजते हैं, प्रकाश और रहमान, ठीक है ना। तो प्रकाश सबसे हेवीएस्ट नहीं है तो हम इधर रहमान को सबसे हेवीएस्ट बना देते हैं, प्रकाश को इधर रख देते हैं एंड रोजी उसके बाद। तो इस तरह से ये वाली चलती है। एंड now हमें बताना है सबसे, अ, जो how many people are lighter than Suresh, Suresh से लाइटर कितने लोग हमें यहाँ पे देखने को मिलते हैं, ठीक है ना। तो सुरेश कहाँ है, हमारा ये है, तो इसके बाद कितने हैं लाइटर, यहाँ पे ये है उमा और उमर है, दो है, तो बी हम लगाएंगे perfect one. And now we have to move for next question. Find the wrong number in the below, in the below number series, ठीक है ना। ये नंबर सीरीज इसने नीचे दे रखी है, हमें बताना है इनमें से गलत कौन सा है, ठीक है। तो चलिए what are we waiting for, इसको जो है हम देख रहे हैं किस तरह से हम करेंगे, ठीक है। तो चलिए, अ, देखते हैं पाँच और दो कितना होता है, पाँच सात में से पाँच निकालेंगे कितना बचेगा दो। Then उसके बाद दस में से सात निकालेंगे कितना बचेगा तीन। Then हम पंद्रह में से दस निकालेंगे बचेगा पाँच, ठीक है ना। Then हम बाईस में से, आप देखेंगे कि एक प्राइम सीरीज चलती हमें दिख रही है, बट हमें क्रॉस चेक करना होगा गलत कौन सा है, ठीक है ना। आ, तो then we have पंद्रह में से ये बाईस में से, आ, पंद्रह निकालेंगे सात, फिर, आ, तैंतीस में से बाईस निकालेंगे मिलेगा हमें ग्यारह। एंड, आ, then है फोर्टी सेवन में से हम निकालेंगे थर्टी थ्री, ठीक है। फोर्टी सेवन में से थर्टी थ्री निकालेंगे, फोर्टी सेवन में से थर्टी थ्री निकालेंगे, ये हमें आ रहा है चार, ठीक है ना। चार आए इसका मतलब इवन आ गया, तो यहाँ पे हमें गड़बड़ दिख रही है इसी नंबर पे, ठीक है ना। एंड then हमारा जो है चार में से तीन निकालेंगे चौदह, तो नेक्स्ट प्राइम हमारा कौन सा होता है तेरह, तो आना चाहिए था एक्चुअल में तेरह, एंड यहाँ पे नंबर होना चाहिए था फोर्टी सेवन के बदले फोर्टी सिक्स, ठीक है। तो इस वजह से हमारी जो गलत सीरीज कौन सी बन रही है, बी बन रही है, ठीक है ना। तो क्योंकि प्राइम सीरीज यहाँ पे हमें ब्रेक हो गई, that's why, तो बी हमारा रहेगा परफेक्ट एंड इसको लगाएंगे बी नेक्स्ट, ठीक है। Now we have question number twenty one and यहाँ से आगे जो है मुझे लगता है क्वेश्चन जो है, uh, जो आपको थोड़ा दिमाग लगाने वाले क्वेश्चन थे वो वाले निकल गए, एंड यहाँ से आगे आपको बहुत इजी क्वेश्चन जो है देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है हमारा, which among the following is the water image of the following word America. America की वाटर इमेज आपको कौन सी यहाँ पे देखने को मिलेगी, ठीक है। चलिए, अ, तो पहला है अमेरिका। पहले देखें आपके स्पेलिंग स्पेल्स जो हैं इधर के उधर हो गए हैं, ठीक है ना। तो स्पेल जो हैं चाहे वाटर इमेज जब बनेगी स्पेल्स इधर के उधर नहीं होते, ठीक है ना। तो यहाँ पे तो देखिए जिस तरह E R E M E A C I, ठीक है ना। तो यहाँ पे ये जो है ये वाली पहली वाटर इमेज नहीं है, ठीक है। दूसरी हम देखते हैं ये ए ठीक है, इसने बनाया ए, फिर उसके बाद सी को इस साइड में होना चाहिए वाटर इमेज बनने के लिए, अब ये इस साइड में है, ठीक है ना। तो ये वाला हमारा कट हो गया, ठीक है।
तो now we have, पहले वाले देखे ए इसका ठीक है, सी भी इसका ठीक है वाटर इमेज की तरह, आई भी ठीक है, आर इसका गलत है क्योंकि आर इसका होना चाहिए था एक्चुअल में, सॉरी आर भी इसका ठीक है, ई इसका इस साइड में होना चाहिए था, ठीक है, वाटर इमेज में इस साइड में होना चाहिए था, ई इस तरह से होना चाहिए था। अब ये इस तरह से है तो पहला भी हट गया, दूसरा भी हट गया। Now we have तीसरा देखते हैं, ए ठीक है, ठीक है ना, उसके बाद एम है तो ठीक है एम नहीं आएगा, ठीक है ना। जहाँ पे ए के बाद कौन सा आना चाहिए एक्चुअल में, सी आना चाहिए, वाटर में जब इसका बनेगा तो हमारा रहेगा डी परफेक्ट, ठीक है ना, तो डी ही बचता है तो हम ए सी फिर उसके बाद आई ई एम ए, तो ये वाला हमारा परफेक्ट है, ये वाला हम लगाएंगे इसमें D. Now we have question number twenty second, ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेकंड को हम देखते हैं। Find the mirror image of the following picture. हमें इस पिक्चर की जो है मिरर इमेज देखनी है। मिरर इमेज के अंदर बेसिकली हमारा सिंपल सा फंडा होता है कि लेटरल इन्वर्शन होती है, मतलब जो चीज़ राइट होती है वो हमें लेफ्ट दिखती है। अपना दायां हाथ हमें जो है शीशे के अंदर ऐसे देखेगा, हमें देखेगा लेफ्ट साइड में, बस यही चीज़ जो है जो हमें यहाँ पे पहचाननी होती है एंड then हम जो है यहाँ पे अपना जो है आंसर निकाल पाते हैं। तो चलिए यहाँ पे ये वाला है, ठीक है ना, अब ये वाला एरो अगर इस तरह से है तो अब इस एरो को किस तरह से होना चाहिए, इस तरह से होना चाहिए इस दिशा में, ठीक है ना, इस दिशा में होना चाहिए क्योंकि ऊपर का नीचे नहीं होगा, साइड ही इसके चेंज होंगे। अगर अब ये वाला जो एरो है ये हमें इस साइड में होना चाहिए इस जगह पे, ठीक है, ऐसा होना चाहिए। तो पहला हमारा कट हो गया, पहले में वैसा नहीं है, ठीक है ना। ये वाला जो है इसके अंदर आप देखेंगे ये एरो जो है हमारा हमें ठीक दिख रहा है, जो ये वाला है इसके अंदर भी एरो वैसे नहीं है, तो हमारा ए एंड डी तो पहले से ही कट हो गए पहली नज़र के अंदर ही, ठीक है ना। उसके बाद हमारे पास बचते हैं बी एंड सी, इसके अंदर हमें देखना है कि हमें कौन सा आएगा, ठीक है ना। अगर एरो यहाँ पे है उसके बाद ये वाला गोल है, ये वाला गोल लगभग कहाँ होना चाहिए, इधर होना चाहिए, इसको कहाँ है, ये नीचे आ गया है जबकि नीचे नहीं था, तो यहाँ पे किस में आ रहा है नीचे, इसमें जो परफेक्ट आ रहा है तो हमारा होगा बी, ठीक है। थोड़ा सा आप इसको गौर करेंगे देखेंगे, अब नहीं तो आप अपनी शक्ल देखिए मिरर के अंदर, आपको समझ आएगा कैसे करते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री के अंदर हमारे पास क्या है, a paper has been folded as below and cut as shown in the picture, ठीक है ना। हमारे पास जो इस ये वाला पेपर है इसको हमने फोल्ड किया, ठीक है ना। Which among the following is the unfolded figure of the paper, ठीक है ना। इसमें से हमें बताना है कि कौन सी अनफोल्डेड फिगर है हमारी पिक्चर की। जब ऐसा हम करते हैं तो मेक श्योर कि एग्जाम के अंदर चूँकि थोड़ा टाइम होता है, या तो आपको क्विक अगर आ रहा है तो वेल एंड गुड, अगर आपने प्रैक्टिस नहीं किया तो आप थोड़ा सा पेपर काट लीजिए एंड उस पर जो है वैसे करिए, ठीक है ना। आ, तो जस्ट बेटर ये है कि आपने पहले प्रैक्टिस करके रखा हो ताकि बहुत ईजी जो है इसको हो जाए। तो चलिए पहले पेपर इस तरह से था, इसने इस तरह से फोल्ड किया, एक फोल्ड दिया पेपर को, then उसके बाद पेपर को दूसरा इसने फोल्ड दिया, ठीक है ना। तो यहाँ पे आपको एक चीज़ नोटिस करने वाली जो है दिखने को मिल रही है कि एक्चुअल में ये जो पेपर है इसके जो है एक्चुअल में इस तरह से चार लाइनें आपको देखने को, चार लाइनें इसको जब इसको ओपन करेंगे तो चार लाइनें इसमें प्रिंट हो चुकी हैं, ठीक है ना, अंदर इसमें ड्रा हो चुकी हैं चार वाली लाइनें, ठीक है।
And now we have to check कि इसमें इसने अब कैसे काटा। इसने इस पेपर को एक तो यहाँ से काटा, एक तो यहाँ से काटा, ठीक है ना। बीच में कितने हैं, एक गोल है, बीच में गोल कितने होंगे, चार होंगे, ठीक है ना। अब देखेंगे हम चार हैं, यहाँ पे कितने, एक दो तीन चार, यहाँ पे कितने, एक दो तीन चार, यहाँ पे कितने, एक दो तीन चार, तो चार चार यहाँ पे हैं, तो इससे हम नॉकआउट नहीं कर सकते, ठीक है ना। ऊपर वाला हम देखते हैं, ये वाला जो है देखते हैं, ये जो यहाँ पे बना है हमारा, ठीक है। तो इसके बनने की वजह से जब आप देखेंगे, इसकी बनने की वजह से एक्चुअल में आपको दो जो है इस तरह से बनेंगे, ठीक है, इस तरह, इस तरह से करके फिगर बनेगी, एक इस साइड में, एक बनेगी इस साइड में, ठीक है, इस तरह से करके फिगर बनेगी। तो यहाँ पे जो है आपको ये वाली फिगर देखने को मिल रही है, ठीक है ना। बट जो है आपको इस साइड में फिगर नहीं बनेगी, ठीक है ना, इस साइड में फिगर नहीं बनेगी, तो एक हमारा कट हो गया क्योंकि इसमें सिर्फ दो ही बनेंगे, ठीक है ना। तो ये वाला हमारा जो है चल सकता है, इसमें जो है इस तरह ऊपर वाली साइड में बन गए हैं, तो इसको हम जो है यहाँ से हटा देते हैं, ठीक है ना। एंड हमारे पास अब बचे ये और ये, इन दो में हमें देखना है कि ठीक कौन सा होगा, ठीक है। तो ये वाली जो ऊपर वाला इस वाला था, ये इसने क्वालिफाई कर लिया है, ठीक है। अब बट now इन दो फिगर्स को अगर हम देखें तो उसके बाद है यहाँ से जो कट है, इस कट की वजह से हमें जो है ऊपर में और नीचे में कट देखने को मिलेगा, जहाँ और जहाँ पे कट नहीं आएगा, तो जहाँ और जहाँ कट नहीं आएगा तो बी भी कट हो जाता है, हमारा आता है सी, जहाँ पे परफेक्ट रहेगा तो सी लगाएंगे। We have question number 24 now, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 24 के अंदर जो है हमें दिखाना है what is the minimum possible straight lines are needed to draw this below image. ये जो नीचे हमने इमेज ड्रा की है, मिनिमम हमें इसके अंदर कितनी स्ट्रेट लाइंस जो हैं यहाँ पे आ, लगेंगी इसको ड्रा करने के लिए, ठीक है ना। तो ये वाला सिंपल होता है, इसको हम काउंट कर लेंगे, ठीक है ना। तो एक जिस तरह से ये लाइन है, दूसरी ये वाली लाइन है, ठीक है ना, हम जो है इसको साइड से काउंट करते आएंगे, ठीक है ना। तीसरी हमारी ये लाइन है, ठीक है, चौथी हमारी ये लाइन है, पांचवी ये, छठी ये, सात, आठ, नौ, एंड ये जो यहाँ पे बच गई दस। हमें ये चीज़ श्योर करनी है कि यहाँ से अगर हमने इसको काउंट कर दिया, फिर से इसको काउंट नहीं करना, तो दस हमें यहाँ पे देखने को मिली, तो डी हमारे यहाँ पे रहेगा परफेक्ट, ठीक है। Now we have question number 25 and ये वाला जो हमारा क्वेश्चन होता है बेसिकली हम इसको करते हैं फार्मूला से, ठीक है ना। जस्ट जो है हम चाहे तो इसको काउंट भी कर सकते हैं, बट बेटर ये रहता है कि हम इसको फार्मूला से करें। For that actually we are counting figures, ठीक है। तो जब हमारे पास इस तरह से ट्रायंगल होती है एंड इसका जो है हमारे पास सिंपल सा इस तरह होता है, सपोज करते हैं ये हमारे पास है, इसके बीच में जो है इस तरह हमने लाइन ड्रा की, यहाँ पे हम काउंट करते हैं ये एक है, ये दो है, फिर इसको ऐड करते हैं वन प्लस टू, तो यहाँ पे होगी तीन। जब हम इस तरह से मैनुअली भी काउंट करेंगे तो हमें तीन देखने को यहाँ पे मिलेंगी। तो यहाँ का हम अगर सीन हम डिस्कस करें तो पहले हम इस पूरी बड़ी ट्रायंगल को ले लेते हैं, ठीक है, कंसिडरेशन के अंदर, एंड यहाँ पे इसका जो है काउंट करेंगे। तो यहाँ पे हम लिखेंगे एक, यहाँ पे लिखेंगे एक, फिर लिखेंगे दो, फिर लिखेंगे तीन, फिर लिखेंगे चार, फिर पाँच। यहाँ पे हमें पाँच जो है इस तरह से नीचे जो है लाइंस ड्रा हुई है, तो इन पाँच को ऐड कर देंगे one plus two plus three plus four plus five. तो इसको अगर हम काउंट करें तो अब पाँच, पहले पाँच का टर्म ये कितने के इक्वल होगा, पंद्रह के इक्वल। तो मतलब ये जो बड़ी आपको ट्रायंगल्स दिख रही है ये पंद्रह है। बट उसके बाद यहाँ पे एक और चीज़ भी है, एक तो ये वाली एक छोटी ट्रायंगल आपको देखने को मिल रही है और दूसरी यहाँ पे एक छोटी ट्रायंगल देखने को मिल रही है। चलिए अब इस छोटी वाली, इस वाली छोटी ट्रायंगल पे आते हैं। इसमें कितना है, यहाँ पे इसमें दो ट्रायंगल, एक और दो, दो ट्रायंगल्स हैं इसमें, तो वन प्लस टू ऐसी शेप है, तो वन प्लस टू ये हो जाएगी हमारी तीन, तो पंद्रह के साथ होगी हमारी तीन, ठीक है ना, ये वाली हमारी अब होगी। अब now this वाली, इसका अब हम इसको काउंट करेंगे तो इसके अंदर कितने हैं, एक दो तीन, तो इसके अंदर तीन कंपार्टमेंट है, हमने लिखा एक दो तीन, तीन और दो पाँच और एक छः, तो यहाँ पे कितनी है छः। अब पंद्रह प्लस तीन प्लस छः जब हम करेंगे किसके इक्वल होता है, ट्वेंटी फोर, तो ट्वेंटी फोर हमारा कौन सा है, डी, तो हमारा डी रहेगा परफेक्ट। Now move करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Twenty six, the sum of two numbers is thirty nine and their product is three twenty four, what is the difference of the two numbers, ठीक है ना। हमारे पास एज्यूम करते हैं दो नंबर्स हैं, फॉर एग्जांपल एक एक्स है दूसरा वाई है, इनको जब ऐड करते हैं तो ये थर्टी नाइन के इक्वल हो रहे हैं, ठीक है ना। आ, जब इनको मल्टीप्लाई करते हैं एक्स क्रॉस वाई करते हैं तो ये हो जाता है थ्री ट्वेंटी फोर के इक्वल। हमें बताना है जब एक्स माइनस वाई करें या वाई माइनस एक्स करें तो ये किसके इक्वल होगा, ठीक है ना। तो ये चीज़ हमें बतानी है। हम एक नंबर को ले लेते हैं, सपोज करते हैं एक नंबर हमारे पास एक्स है, दूसरा नंबर हमारे पास हम वाई ले या हम ले लेंगे thirty nine minus x suppose करते हैं। ये दो नंबर हैं हमारे पास, एक एक्स है और दूसरा थर्टी नाइन माइनस एक्स है। एक्स लें वाई ले तब भी हमें जो है वही सेम यहाँ पे क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनने वाली है। इस तरह से करें उस तरह से करें तो सेम प्रोसेस है, ठीक है। अगर वाई भी लेंगे तो फिर हमें सब्सटीट्यूट करना होगा अलग अलग से, तब भी हमें जो है ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन यहाँ पे बनेगी, ठीक है। इस तरह से लें उस तरह से लें तो इसमें घबराने की जरूरत नहीं है, कैसे भी आप ले सकते हैं। तो चलिए अब हमें क्या बता रहा है कि इन दो का जब हम इनको प्रोडक्ट करते हैं, जब एक्स को क्रॉस करता हूँ मैं थर्टी नाइन माइनस एक्स से, तो ये इक्वल हो जाता है किसके इक्वल, थ्री ट्वेंटी फोर के इक्वल हो जाता है। नाउ इसको हम सिंप्लीफाई करने की कोशिश करते हैं एंड हम देखते हैं हमें क्या मिलता है, thirty nine x minus x square is equal to three twenty four, ठीक है। ये इसके इक्वल हो गया। हम इसको क्वाड्रेटिक इक्वेशन सीधी करके लिखते हैं स्टैंडर्ड फॉर्म के अंदर, ठीक है ना। A square, a square plus b x plus c, ठीक है। तो इस तरह से हमारी स्टैंडर्ड फॉर्म होती है, हम इसको स्टैंडर्ड फॉर्म के अंदर लिखते हैं थर्टी नाइन एक्स, ठीक है, thirty nine x and now we have minus three twenty four, ठीक है, ये इसके इक्वल आ गया। अब माइनस को चाहूँ तो मैं अंदर कर सकता हूँ एंड इस तरह से हम लिख सकते हैं three three thirty nine x plus three twenty four, ठीक है। इस तरह करके भी लिख सकते हो, x square minus thirty nine x plus thirty four, three thirty, three twenty four, ठीक है। अब ये वाली मिडिल टर्म को हम स्प्लिट करके जो है जिस तरह से हम करते हैं मिडिल टर्म, ताकि इसको मिडिल टर्म को इस तरह से हम स्प्लिट करेंगे, अगर इसको हम ऐड या माइनस करें तो ये हमारा इक्वल होना चाहिए, किसके इक्वल होना चाहिए, थर्टी नाइन के। अगर हम इसको जो है मल्टीप्लाई करते हैं तो ये होना चाहिए हमारा ए क्रॉस सी के equal, A X cross A X square cross C के इक्वल हमारा ये होना चाहिए। तो चलिए एक्स स्क्वायर है एंड ऐसी जो है मैं इसको जो है अगर ब्रेक करूँ मैं थर्टी नाइन को ट्वेंटी सेवन एंड ट्वेल्व के बीच में जो है अगर ब्रेक करूँ मैं, ठीक है, twenty seven x minus twenty seven x and minus twelve x, right. Now thirty nine x है, ठीक है, इसको मैंने किया minus twenty seven and minus twelve, ठीक है ना, माइनस माइनस में प्लस करूंगा तो फिर अल्टीमेटली जो है इसके साथ सिंबल जो है माइनस का रहेगा क्योंकि ट्वेंटी सेवन बड़ा है, इसके साथ माइनस का सिंबल है, ठीक है। प्लस हमारा क्या है thirty four, three twenty four, ठीक है ना। जब हम इसको इनको दो नंबर्स को आपस में मल्टीप्लाई करेंगे तो ये इसके इक्वल आ जाएगा। इसको हम फर्दर जिस तरह क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व करते हैं सॉल्व कर लेंगे, बट जहाँ तक अगर हमने कर दिया, जहाँ तक हमने कर दिया, जहाँ से ही हमें पता चल जाएगा कि नंबर कौन से हैं। जिस तरह से एक नंबर है ट्वेंटी सेवन, दूसरा नंबर है ट्वेल्व, ठीक है ना। अगर ट्वेंटी सेवन प्लस ट्वेल्व में करता हूँ, ट्वेंटी सेवन प्लस ट्वेल्व करता हूँ, ये किसके इक्वल होता है हमारा, ये हमारा इक्वल होता है थर्टी नाइन के। अगर ट्वेंटी सेवन में से ट्वेल्व निकालता हूँ, ट्वेंटी सेवन में से मैं अगर ट्वेल्व निकालूँ, ट्वेंटी सेवन में से मैं अगर ट्वेल्व निकालूँ तो ये हमारा किसके इक्वल हो जाएगा, ट्वेंटी सेवन में से ट्वेल्व निकालेंगे, ये हमारा होता है पंद्रह के इक्वल। तो पंद्रह हमारा कौन सा ऑप्शन है, बी, तो हम लिखेंगे इसमें बी हमारा परफेक्ट आंसर रहेगा। चाहे तो आप इसको आगे जो रूट सॉल्व करोगे तब भी आपको ये यही वैल्यू जो है यहाँ पे मिलने वाली है, ठीक है ना। जस्ट आपने जो है इसका अगर आपने इसके मल्टीपल्स ढूंढ लिए कि ये किन दो नंबर्स का मल्टीपल है एंड वो जो है अगर उनको ऐड करके थर्टी नाइन आता है, आ सकता है, तो डायरेक्ट आप जो है यहाँ से अपना टाइम बचा सकते हैं, वरना एडवाइजेबल है कि इस क्वेश्चन को आप स्किप कर दें, ठीक है। अगर आपको इस तरह से कैलकुलेट करके इसको सॉल्व करना है तो आप इसको स्किप कर सकते हैं, ठीक है। Now we have question number twenty seven. In an examination, just wait a second. In an examination, a student scores three marks for every correct answer and loses one mark for every wrong answer. ठीक है, एक एग्जाम के अंदर एक बच्चा जो है उसको तीन मार्क्स मिल रहे हैं हर करेक्ट आंसर के लिए। अगर वो क्वेश्चन को गलत करता है तो उसका एक मार्क्स जो है कट जाता है, ठीक है, सही करता है तो तीन मार्क्स उसको मिलते हैं। इस तरह से बच्चे ने जो है if he attempts all seventy five questions, exam के अंदर टोटल सेवेंटी फाइव क्वेश्चंस थे, उतने उसने सारे के सारे अटेम्प्ट कर दिए एंड इन लास्ट उसको जो स्कोर उसका बनता है वो बनता है वन सेवेंटी थ्री मार्क्स का, ठीक है ना। The number of questions he attempt correctly is, हमें बताना है कि इसमें से ये जो सेवेंटी फाइव इसने क्वेश्चंस किए इसमें से इसने करेक्ट कितने किए होंगे, ठीक है। तो चलिए इसको हम कैसे अज्यूम करते हैं, हम इसको इस तरह जनरली जब ये वाला क्वेश्चन आता है मान लेते हैं कि इस लड़के ने एक्स नंबर ऑफ क्वेश्चन सही किए, एक्स इसने करेक्ट किए, ठीक है ना। तो अगर इसने x number of questions correct किए तो गलत कितने किए होंगे, गलत किए होंगे मतलब 75 माइनस एक्स, ये वाले क्वेश्चंस इसने रॉन्ग किए होंगे दिन, ठीक है ना। अगर एक्स नंबर ऑफ क्वेश्चंस इसने ठीक किए then x, then 75 minus x इसने गलत किए होंगे। अब क्वेश्चंस के अकॉर्डिंग देखें हमें क्वेश्चंस क्या कह रहा है, हमें क्वेश्चन कह रहा है इसने कितने क्वेश्चन, एक क्वेश्चन का इसको कितने मार्क्स मिलते हैं, तीन एक्स, तो तीन एक्स जितने इसने क्वेश्चंस किए होंगे उसको हम मल्टीप्लाई करेंगे तीन से कि इसका इतना स्कोर बना, बट हम माइनस करेंगे जितने इसने गलत किए हैं। तो इसने गलत किए कितने किए हैं, 75 माइनस एक्स इंटू वन, ठीक है ना, 75 माइनस एक्स, इतने क्वेश्चन इसने गलत किए और इसको क्रॉस करेंगे हम वन से, ठीक है, क्योंकि इसका कितना मार्क्स कटता है, एक मार्क्स मिलता है इसको कितना है, तीन मार्क्स, तो हमने, अ, जितने, जितने इसने सही किए हमने तीन यहाँ से ऐड कर दिए, यहाँ से जितने इसने गलत किए हमने इसको जो है वन माइनस कर दिए उतने, ठीक है। नाउ ये किसके इक्वल हो रहा है, ये इक्वल हो रहा है हमारा 173 के इक्वल, ठीक है, क्वेश्चन खुद कह रहा है। नाउ हम इसको सिंप्लीफाई करते हैं एंड एक्स की वैल्यू हमारी जो होगी करेक्ट क्वेश्चन, अ, की जो है हमें, अ, पता दे दी, ठीक है। चलिए तीन एक्स है मेरे पास एंड यहाँ पे क्या बचेगा 75 एंड माइनस को अंदर छोड़ेंगे तो यहाँ पे हो जाएगा ये प्लस, ठीक है ना, plus x is equal to 173, ठीक है ना। Now here we are and यहाँ पे हम देखें तो, अ, थ्री एक्स प्लस एक्स हो गए मेरे पास चार एक्स, इस साइड चार एक्स एंड सेवेंटी फाइव को मैं उस साइड में भेजूंगा, one seventy three plus seventy five, one seventy three plus seventy five मेरा किसके इक्वल हो जाएगा, पाँच और तीन आठ हो जाएंगे, ठीक है ना, सात और सात चौदह हो जाएंगे, ठीक है ना, दो और एक, एक और एक दो हो जाएंगे, टू फोर्टी एट हो जाएंगे मेरे पास, ठीक है। नाउ ठीक है, अब मुझे x की वैल्यू निकालनी है तो x को मैं अकेला करूंगा, टू फोर्टी एट डिवाइडेड बाई जब मैं फोर करूंगा तो चार छः चौबीस, ठीक है ना, चार दूने आठ, तो सिक्सटी टू, मतलब कि इसने जो है सिक्सटी टू क्वेश्चन एक्चुअल में जो है सही किए हैं, बाकी क्वेश्चन जो है इसने गलत किए थे। तो हमारा, आ, करेक्ट आंसर कौन सा रहेगा, ए वाला हमारा करेक्ट रहेगा। जहां पे मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट है हमारा question number twenty seven, sorry I think ये डब दो बार ऐड हो चुका है, ठीक है, पीछे वाला क्वेश्चन ही ये है, तो हम नेक्स्ट मूव करते हैं। ये है हमारा ट्वेंटी एट, ठीक है। आ, तो यहाँ पे देखते हैं हमारे पास, अ, जो है यहाँ पे इसने बता रखा है अगर x है मेरा किसके equal, five raise to the power x is equal to nine y is equal to forty five minus z, then what is the value of one by x plus one by y plus one by z, ठीक है। तो ये वाली हमें निकालनी है। फॉर that हम क्या करते हैं कि एक, अ, वेरिएबल ले लेते हैं, एक फिक्टिशियस वैल्यू, वैल्यू लेते हैं वेरिएबल, इसको सबको के के इक्वल करते हैं। एज्यूम करता हूं कि मेरा जो फाइव एक्स है, अ, फाइव एक्स है ये के के इक्वल है, ठीक है ना, ये सभी वैल्यूज मैं के के इक्वल कर लेता हूँ, ठीक है ना। Five x, nine y, forty five z. जब हमारे पास ऐसा क्वेश्चन होता है तो हम इसको के के इक्वल एज्यूम कर लेते हैं कि इसने जो है फोर्टी फाइव माइनस जी, ये मेरा किसके इक्वल हो गया, के के इक्वल, ठीक है ना। तो इसको मैं जो है, इसको मैं के के इक्वल पूरा मान लिया एंड now जो है इसको मैंने सेपरेट करके यहाँ पे लिख दिया नीचे, ठीक है। अब आ, मैं ज़्यादा इस पर गंद नहीं करूँगा, इसी को यहाँ पे मैं लिखता हूँ, ठीक है। अब देखिए मेरे पास फॉर एग्जांपल आपको याद होगा कि जब हमारे पास अगर इस तरह से होगा x raise to the power two and यहाँ पे मुझे वैल्यू अगर दे रखी है तीन, ठीक है ना, तो अगर इस वाले को मुझे जो है उस साइड शिफ्ट करना है या इस दोनों को जो है मैं कर सकता हूँ बोथ साइड से किससे मल्टीप्लाई कर सकता हूँ, वन बाई टू से, एंड यहाँ पे भी वन बाई टू से, यहाँ का वन बाई टू जो है कट जाता है एंड यहाँ पे आ जाता है, तो यहाँ वाला टू जो है इधर वन बाई टू हो गया, ठीक है ना। तो सिमिलर चीज़ जो है हम यहाँ पे करने वाले हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे क्या है, five x is equal to k है, तो इधर मैं क्या कर लेता हूँ, इसको मैं क्या कर लेता हूँ, इसको कर लेता हूँ के, अगर इसको मैं करूँगा k raise to the power one by x, one by x हो सकता है, तो k raise to the power one by x in a similar way y जो है हमारा किसके इक्वल हो जाएगा, ठीक है ना, तो पाँच हमारा किसके इक्वल हो गया, k raise to the power पे k is equal to one by x and अकेला नाइन हमारा किसके इक्वल हो जाएगा, k is equal to one by y, ठीक है ना। Then हमारा जो है फोर्टी फाइव किसके इक्वल हो जाएगा, k is equal to minus one by z, ठीक है। जहाँ तक समझ आ गया I am sure ये चीज़ जो है जहाँ तक हमने इसको किस तरह से कर लिया, ठीक है। बेसिक कंसेप्ट था जो हमने यहाँ पे कैलकुलेट किया। यहाँ पे एक चीज़ हमें समझने वाली होगी कि हम अगर मैं नाइन क्रॉस फाइव करूँ ये किसके इक्वल होता है, फोर्टी फाइव के इक्वल, एंड यहाँ पे मैं वैल्यू सब्सटीट्यूट करूँगा फाइव की, नाइन की, फोर्टी फाइव की, ठीक है ना। तो मेरे पास जहाँ पे फाइव के बदले ये जो है मेरा फाइव, फाइव के बदले मैं लिखूंगा k raise to the power one by x, ठीक है ना। तो k raise to the power one by x, ठीक है ना। एन टू, एन टू जो है ये वाला एंड जो है मेरा नाइन है, नाइन के बदले मैं लिखूंगा k raise to the power one by y is equal to क्या है मेरा, ये है k raise to the power minus one by z, ठीक है। नाउ जहाँ तक हो गया। अब देखिए जब बेसिस सेम होते हैं तो पावर हम क्या करते हैं, पावर तब ऐड हो जाते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे अगर मैं देखूँ, अगर इस साइड में देखूँ, मैं लेफ्ट साइड में देखूँ तो के नीचे सेम है तो ऊपर क्या हो जाएगा, one by x plus one by y, ठीक है ना। ये मेरा किसके इक्वल हो जाएगा, k raise to the power minus one by z, ठीक है। एंड now यहाँ पे देखें ये वाला, ये वाला बेस जो है सेम है, आ, तो इसका ये मतलब अगर ये is equal to इसके इक्वल है तो इसका ये मतलब होता है कि ये ऊपर ये वाले पावर हैं ये वाले भी आपस में सेम होंगे। अगर ये वाला बेस सेम है और बीच में is equal to है तो इसका क्या मतलब होता है, ऊपर वाले पावर भी सेम होंगे। तो हम इसको लिख सकते हैं one by x plus one by y is is equal to minus one by z, ठीक है ना। अब मुझे एक्चुअल में इसकी वैल्यू क्या, किसकी वैल्यू निकालनी है, one by one by x plus one by y plus one by z, ठीक है ना। तो इधर क्या है, माइनस में है वन बाई जी, इसको मैं इस साइड में मूव करूंगा तो क्या हो जाएगा मेरा one by x plus one by y plus one by z, ठीक है ना। उधर माइनस में था, इधर आके प्लस में हो गया।
बट इज इक्वल टू के उस साइड में क्या बचा मुझे, इज इक्वल टू के उस साइड में एक्चुअल में मुझे जीरो बचा, तो इसका जो हमारा होगा जीरो करेक्ट आंसर होगा, तो हमारा होगा यहाँ पे डी। मूव करते हैं नेक्स्ट पे। Now we have question number twenty nine, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन के अंदर है हमारा कि हमारे पास एटी वन बॉल्स हैं एक बास्केट के अंदर, ठीक है ना। One ball is of less weight, इस ये जो एटी वन बॉल है इनमें से एक जो बॉल है उसका कम वेट है, ठीक है ना। You must find the less weight using, using a balance, ठीक है ना। हमें बैलेंस को लेना है और इसका जो है देखना है कि सबसे कम वेट वाला कौन सा है। You can keep balls on the two plates of the balance, ठीक है ना। हम जो हमारे पास जो बैलेंस होगा उसके दोनों साइड में हम जो है बॉल्स को रख सकते हैं। What is the minimum number of measurements required to find the less weight ball, ठीक है ना। मिनिमम हमें कितनी मेजरमेंट्स करनी होगी ताकि हम लेस uh, वेट का जो बॉल है उसको फाइंड आउट कर पाएँ। तो ठीक है, हमारा जो बैलेंस है सपोज करते हैं ये वाला बैलेंस है, बैलेंस इस तरह से होता है एंड इसको नीचे जो है इस तरह से प्लेट होती है, राइट, ठीक है। एंड पहले हम क्या करेंगे, ये जो हमारा इक्यासी है, ठीक है ना, इक्यासी को हम आ, क्या करेंगे, इसके इसको हम डिवाइड में करेंगे, ठीक है ना। आ, तो इसको हम डिवाइड कर लेते हैं आठ पार्ट्स के अंदर, ठीक है ना। इक्यासी है तो इस ये किसका फैक्टर है, अगर हम देखें तो ये है एक्चुअल में सत्ताईस इंटू थ्री में करता हूँ तो ये किसके इक्वल हो जाता है, इक्यासी के इक्वल हो जाता है। तो मतलब मैं पहले तीन जो है बालों के ग्रुप बनाऊंगा, twenty seven, twenty seven and twenty seven, twenty seven, twenty seven and twenty seven, ठीक है। ट्वेंटी सेवन एंड ट्वेंटी सेवन मैंने इधर किए, मैं इधर रखूंगा ट्वेंटी सेवन एंड ट्वेंटी सेवन, मैं इनको मेजर करूंगा, ठीक है ना। आ, तो जाहिर सी बात है दो इसमें इक्वल हो जाएंगे। फॉर एग्जांपल जो है ये वाला और ये वाला जब मैंने मेजर किया तब इक्वल थे, तो इसमें से फिर मैंने इसको खाली किया, अब मैंने इनको अनलोड कर दिया एंड इस वाले का वेट किया, इस वाले को इधर डाला, ठीक है ना। तो अब मैंने इसमें का जब वेट किया तो I found कि इसके अंदर कुछ डिफरेंस है, इस वाला जो है इस वाले से कम है, ठीक है ना। ये वाला भारी था, ये नीचे झुक गया, ये वाला लाइट वेट था, ये थोड़ा ऊपर रहा, ठीक है ना। तो इसका मतलब कि अब ये वाले जो ट्वेंटी सेवन हैं इनमें मुझे डाउट है कि इनमें से इनमें से मुझे जो है पता चलेगा कि लेस वेट वाला कौन सा बाल है, ठीक है ना। तो फिर क्या करेंगे हम इनकी दूसरी बार इस इन ये जो ट्वेंटी सेवन है इन ट्वेंटी सेवन का मैं ग्रुप बनाऊंगा, ट्वेंटी सेवन को मैं फिर से तीन इसके पार्ट बनाऊंगा, कितने कितने के पैक बनाऊंगा मैं इसके तीन, मैं इसके बनाऊंगा no no and no, no no ball के मैं जो है यहाँ पे ग्रुप बनाऊंगा एंड यहाँ पे मैं फिर से इसका वेट करूंगा, ठीक है। एंड now अब हम कितने कितने का कर रहे हैं, नाइन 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 का, ठीक है ना। अब देखिए जब हम दो नाइन नाइन का करेंगे बट जो तीसरा हमारे पास नाइन होगा, जाहिर सी बात है इनमें से कोई एक जो होगा उसमें हमें कम वेट दिखेगा, जिस नाइन में हमें कम वेट दिखेगा उन नाइन को हम अलग कर देंगे, उनका फिर से वेट करना शुरू कर देंगे। तो नाइन के फिर जो है फर्दर हम बनाएंगे तीन तीन एंड तीन, ठीक है ना, तीन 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 बनाएंगे एंड फिर से हम जो है नेक्स्ट टाइम जो है वेट करेंगे।
एंड यहाँ पे एंड यहाँ पे, ठीक है। फिर से अब मैं तीन तीन का वेट कर रहा हूँ, ठीक है ना। नाउ तीन तीन का अब मैंने वेट करना शुरू किया एंड इन तीन में से मुझे पता चलेगा कि इनमें से कोई तीन ऐसे हैं जिनके अंदर लाइट वेट वाला बॉल है। फॉर एग्जांपल इसके अंदर है, तो इसको हम क्या करूंगा, फिर से मैं ग्रुप बनाऊंगा तीन एक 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 का, एक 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 का, ठीक है, एक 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 का ग्रुप में बनाऊंगा एंड फिर से मैं बैलेंस अपना लगाऊंगा एंड बैलेंस पे मैं जो है एक एक का वेट करूंगा। इन तीनों में से जब मैं वेट करूंगा तो मुझे पता चलेगा कि लाइट वेट वाला कौन सा है। जहाँ पे सपोज करते हैं ये वाला निकलेगा या ये वाला निकलेगा, ये वाला निकला है मुझे लाइट वेट, तो मुझे पता चलेगा जहाँ पे ये लाइट वेट है। बट इस प्रोसेस को करते वक्त हमने इनकी कितनी बार मेजरमेंट की, एक बार, दो बार, तीन बार एंड चार बार। चार बार हमने मेजरमेंट की, तो इसका परफेक्ट आंसर क्या रहेगा, सी, ठीक है। Now move करते हैं नेक्स्ट पे।
The ratio of length and breadth of three rectangles three is to one, three is to five, seven is to five respectively. If the perimeters of three rectangles are same, uh, ठीक, then what is the ratio of the area of three rectangles? Uh, ठीक है ना। uh, हमें जो है फॉर एग्जांपल यहाँ पे दे रखी है हमें तीन रेक्टेंगल्स, एक ये है, दूसरी ये है एंड तीसरी ये रेक्टेंगल है, ठीक है। तो पहली जो रेक्टेंगल है इसमें एक साइड जो है हम अज्यूम कर लेते हैं तीन है, तीन एक्स है, दूसरा जो है वन एक्स है, ठीक है ना। इस तरह से दूसरी हमारी रेशियो क्या है, तीन एक्स एंड ब्रेड्थ जो है हमारी इसकी कितनी है, five y, three y, three y, five y, ठीक है, three x, one x, then we have seven z and five z, ठीक है। तो ये सपोज हमारे पास रेक्टेंगल्स हैं, ये इनकी रेशियो है। रेशियो का uh, जो है I am sure आपको पता होगा कि रेशियो जो होती है ये इसकी यहाँ की ये जो तीन है ये एक्चुअल वैल्यू इसकी नहीं है, बल्कि ये इसके, इसके जो है रिलेशन में है, ठीक है ना। ये वाली जो लेंथ है ये इसके रिलेटिव में इनके बीच में क्या रिलेशन है, तो ये रेशियो हमारी ये चीज़ एस्टेब्लिश करती है, ना कि एक्चुअल वैल्यू देती है, ठीक है। तो चलिए ये कहता है कि इनके पैरामीटर सेम है, अगर पैरामीटर इनके सेम हैं तो इस वाली का, इस वाली का, इस वाली का ये जो पैरामीटर सभी इक्वल होंगे। अब पैरामीटर जो होता है रेक्टेंगल का वो होता है this side plus this side plus this side plus this side, ठीक है, इसी तरह से होता है। तो इसको हम ऐसे कह सकते हैं कि दो इंटू दो इंटू तीन एक्स इंटू वन एक्स, ठीक है, तीन एक्स प्लस वन एक्स, तो कितना हो जाएगा फोर एक्स, ठीक है। तो ये वाला इक्वल है किसके, दो इंटू पाँच प्लस तीन आठ वाई, ठीक है, is equal to ये वाला इक्वल है किसके, सेवन जेड के, सेवन जेड दो इंटू सात और पाँच बारह जी, ठीक है, इसके इक्वल है। ये वाला पैरामीटर है, दो दो हर जगह पे है तो काट देते हैं, ठीक है। अब इसको चार है तो चार इकाई चार, चार दूनी आठ एंड चार तिया बारह, तो हमारे पास ये है x is equal to four y is equal to
थ्री जी, ठीक है ना। आ, तो ये हमने पैरामीटर से बनाया है, जस्ट हमें ये क्यों, क्यों ज़रूरत है, इसका क्या पर्पस है, इसको हम देखेंगे जहाँ पे। बट फॉर that हम चलते हैं अपने किस पे, एरिया पे, एंड एरिया देखते हैं हमारा एक जो ट्रायंगल, रेक्टेंगल होती है किसके इक्वल होता है, हमारा एरिया जो होता है रेक्टेंगल का वो होता है लेंथ इनटू ब्रेड्थ, ठीक है। तो जहाँ पे पहली जो हमारी ट्रायंगल है, सॉरी रेक्टेंगल है, उसका एरिया है मेरे पास कितना, three x into one x, कितना हो जाएगा, थ्री एक्स स्क्वायर, ठीक है। तो ये वाला है is equal to three into five y, three y into five y कितना हो जाएगा, तीन पचे पंद्रह वाई स्क्वायर, पंद्रह y square, and then we have seven into five, सात पचे पैंतीस, पैंतीस जेड स्क्वायर, ठीक है ना। जस्ट हमें ये वाली जो है इसकी रेशियो फाइंड आउट करनी है इन तीन की, ठीक है। इस, इस टू करके भी लिख सकते हैं हम, three x square then fifteen y square then is to thirty five z square, ठीक है। ये रेशियो मैंने लिख दी, बट यहाँ पे फंडा क्या है कि जब हम रेशियो लिखते हैं तब इसका जो यूनिट होना चाहिए वो सेम होना चाहिए। यहाँ पे क्या है, एक्स है, यहाँ पे वाई है, यहाँ पे जी है। तो हमारी ये है जो, ये जो वाई है इसको मैं रिप्लेस करूंगा किससे, एक्स से, एंड जी को भी रिप्लेस करूंगा मैं एक्स से, या फिर इन सब को जेड में रिप्लेस करूं, वाई को भी जेड में रिप्लेस करूं एंड इसको भी जो है एक्स को भी जेड में रिप्लेस करूं। तो ये काम जो है हम करेंगे, जो इसने पहला हमें क्वेश्चन का पार्ट दिया था कि पैरामीटर इनके सेम है, ठीक है ना, तो उससे हम इस चीज़ को करेंगे, ठीक है ना। तो y को जो है मैं जो y की वैल्यू है इसको रिप्लेस करूंगा मैं x की वैल्यू से, ठीक है। तो फॉर that मैं क्या कर रहा हूँ, इन सब पे मैं स्क्वायर करता हूँ, ठीक है। आ, तो हम इन पे कर देते हैं स्क्वायर, सॉरी स्क्वायर यहाँ पे करने की ज़रूरत नहीं है, जस्ट हम जो है इसकी वैल्यू जो है यहाँ पे फाइंड आउट करेंगे कि पहले मैं x को इक्वेट करता हूँ, ठीक है, फोर वाई से, सॉरी ये फोर वाई नहीं है, ये है एक्चुअल में हमारे पास टू वाई, ये टू है, ठीक है ना। तो इसको मैं पहले टू वाई से जो है इसको मैं इक्वेट कर लेता हूँ। तो चलिए अगर मैं मान लेता हूँ इस तरह से x जो है मेरा इक्वल है, ये है टू वाई के, तो यहाँ पे अगर मैं y की वैल्यू निकालूँ तो ये हो जाएगा x divided by two, ठीक है ना, इसके इक्वल ये वाली वैल्यू हो जाएगी मेरी, ठीक है। तो जस्ट अब जो है मैं इसको जो है किससे वाई स्क्वायर को रिप्लेस करना चाहता हूँ, ठीक है ना। तो फॉर that जो है मैं इसको स्क्वायर कर सकता हूँ, इसको स्क्वायर लिख दूंगा and x square divided by ये मेरा हो जाएगा फोर, ठीक है ना। जब चाहूँ तो मैं इस पूरे को स्क्वायर कर सकता हूँ वैसे भी, ठीक है। तो x की वैल्यू मैंने निकाल, y की वैल्यू मैंने निकाल दी x, x square divided by four, तो थ्री एक्स स्क्वायर मैंने अपनी जगह पे रखा एंड फिफ्टीन वाई जो स्क्वायर है वाई स्क्वायर की जगह पे मैंने क्या लिखा, x square divided by four, ठीक है ना। इसी तरह से जो है मेरा थर्टी फाइव है, उसके बाद है z, z को भी मैं जो है एक्स स्क्वायर में कन्वर्ट करना चाहता हूँ। फॉर that भी क्या करूँगा कि अपना ये जो x है इसको मैं इक्वेट करूँगा थ्री जेड के, थ्री जेड के मैंने इसको इक्वेट किया, मुझे z की वैल्यू चाहिए तो मैं लिख, लिखता हूँ x divided by three, इन दो को, दोनों को अगर स्क्वायर करेंगे तो कोई फ़र्क इसमें पड़ेगा नहीं, नीचे नाइन हो जाएगा, ठीक है। तो z square is equal to x square divided by nine, तो z square को x square divided by nine, तो ये वाली वैल्यू जो है अल्टीमेटली मेरे पास जो है इस तरह से ये चीज़ें आ गई हैं, ठीक है। नाउ इसको मैं सिंप्लीफाई करता हूँ एंड देखता हूँ मेरी क्या रेशियो बनती है, ठीक है। एंड फॉर दैट मुझे क्या करना है, इस चार का और नौ का एलसीएम कितना बनता है, थर्टी सिक्स, तो इस सबको ऊपर से मल्टी यहाँ पे ये जो है हम जो है अब इसका जो एलसीएम है चार एंड नौ का, इसे हम सबको मल्टीप्लाई करने वाले हैं। एंड यहाँ पे अगर करेंगे तो कितना होता है, चार और नौ का क्या आता है एलसीएम मेरे पास थर्टी सिक्स, तो थर्टी सिक्स से मैं थ्री को मल्टीप्लाई करूँगा, ठीक है ना। एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर सब जगह पे अब हो चुका है तो इसको मैं काट देता हूँ। नाउ वी लेफ्ट विद यहाँ पे तीन एंड टू थर्टी सिक्स जब मैं करूँगा तो ये बन जाएगा one zero eight, one zero eight हो जाएगा। यहाँ पे आते हैं, यहाँ पे नीचे चार है ऊपर थर्टी सिक्स को करेंगे तो यहाँ पे बचेगा नाइन, नाइन इंटू पंद्रह में करूँगा जब तो नाइन इंटू पंद्रह जब करेंगे ये हो जाएगा वन थर्टी फाइव, ठीक है ना। देन उसके बाद क्या है मेरा थर्टी फाइव इंटू क्या हो जाएगा thirty six divided by nine, nine and यहाँ पे बचेगा four, four into thirty five जब मैं करूँगा किसके इक्वल हो जाएगा one forty, one zero eight is to one thirty five, one zero one forty, ये वाला कौन सा है हमारा ए है, तो ए हमारा होगा इसका आंसर। मूव करते हैं अब हम नेक्स्ट पे।